स्वागत है बच्चों आप सभी का अपने YouTube channel Adequate Academy में। मैं गौतम सर। आज जो हम करेंगे, हमारा जो टॉपिक है हमारा cuet के लिए। cuet के लिए बच्चे कौन से एलिजिबल हैं, उसकी फ़ीस क्या होगी, क्या हमें रेगुलर कॉलेज में जाने के लिए हमें फॉर्म भरना होगा। जी हाँ, आपको रेगुलर कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको फॉर्म भरना होगा, क्योंकि cuet एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसको हम कॉमन यूनिवर्सिटी एडमिशन टेस्ट भी कहते हैं। इसी के ज़रिए आप एंट्रेंस एग्ज़ाम क्लियर करके आप क्या कर सकते हैं, अपना एडमिशन सिक्योर कर सकते हैं रेगुलर कॉलेज में। अब इसे भर कौन सकते हैं? ट्वेल्थ पास कोई सा भी बच्चा जो हमारे भारत में कहीं से भी पास आउट हो वो भी भर सकते हैं। एनआरआई बच्चों के लिए भी इसमें एडमिशन का ऑप्शन दिया गया है। इसकी जो फ़ीस की क्राइटेरिया है बच्चों, मैं आपको बताता हूँ। फ़ीस का जो क्राइटेरिया हमने पहली वाली वीडियो में आपको फ़ीस कम बताई थी, लेकिन अब ये फ़ीस जो है हमारी नया एडिशन चेंज हुआ है, उसके अंदर हम आपको बताते हैं। एप्लीकेशन जो फ़ीस होगी बच्चा, जो आपकी थ्री सब्जेक्ट की वो होगी थाउजेंड जनरल वालों के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए नाइन हंड्रेड और एस टी एस टी के लिए एट हंड्रेड। अगर आप कोई एडिशनल सब्जेक्ट ऐड करना चाहते हैं तो फोर हंड्रेड पर सब्जेक्ट आपको देना होगा। आप पेमेंट ऑनलाइन भी कर सकते हैं। अब इसकी कुछ इंपॉर्टेंट डेट है हमारी, जो ये एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ है हमारा ट्वेंटी सेवन फेब से स्टार्ट हुआ है और आप इसे लास्ट कब तक अप्लाई कर सकते हैं बच्चों, वो आपका है ट्वेंटी सिक्स ऑफ मार्च और लास्ट पेमेंट आप कर सकते हैं twenty six of March two thousand twenty four में ही कर सकते हैं। करेक्शन की डेट आएगी आपकी मार्च में ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन। करेक्शन आपकी जो भी हो गई हो, अगर बाय मिस्टेक अगर आपने कोई गलती करी है फॉर्म को भरने में तो आप उसमें करेक्शन कर सकते हैं। आपकी जो एग्ज़ाम की डेट होगी बच्चे वो है fifteen to thirty first मई में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा और उससे पहले आपका एग्ज़ाम सेंटर आ जाएगा, सिटी आ जाएगी। थर्टी को, थर्टी मार्च को ही आपको दे दिया जाएगा कि भैया आपका एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ पर पड़ेगा। तो अब हमें करना क्या होगा, हमें वन बाई वन बच्चों को भरना होगा और इस फॉर्म के ज़रिए ही आप किसी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले सकते हैं। अब आते हैं हम इससे कौन-कौन सी जो है हमारी, इसके लिए एज लिमिट कोई सी भी नहीं दी गई है, किसी भी एज के बच्चे इसे भर सकते हैं और ट्वेल्थ क्लास पास चाहिए हमें। और इसके अंदर कौन-कौन सी जो यूनिवर्सिटीज़ है वो आप देख सकते हैं, Aligarh universities, Assam universities and the Baba Saheb Bhimrao Ambedkar और Banaras Hind universities and the central Sanskrit university, central tribal university of Andhra Pradesh, central university of Andhra Pradesh. तो ये जितने भी हैं एफिलेटेड कॉलेज हैं, यूनिवर्सिटीज़ है, जो कि क्या है, इससे इसको करने के बाद ही आप क्या कर सकते हो, एडमिशन ले सकते हैं। तो चलिए अब हम जानते हैं इसके अंदर और हमारे क्या क्या क्राइटेरियाज हैं। आप ऑनलाइन इसको अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं, आप इस लिंक पे जाइएगा। इस लिंक पे जाने के बाद आपको क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन करना होगा। चलिए हम देखते हैं कि स्टेप आगे हम जाते हैं। हमने इसको क्लिक किया, ये पेज ऐसे खुल जाएगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम अगर फ्रेशर हैं, पहली बार भर रहे हैं, तो आप इस पर न्यू कैंडिडेट पे क्लियर कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से फॉर्म खुल जाएगा। अगर आपको बुलेटिन पढ़ना है तो आप सबसे पहले बुलेटिन पढ़िए, सारी जानकारी लीजिए। अब आपको मैं बता दूं, आपको चॉइस ऑफ द टेस्ट आप किस किस का देना चाहते हैं, तो ये subject wise first three subject के हमारे वन थाउजेंड है। और सेंट्रल आउटसाइड द इंडिया, अगर आउटसाइड अगर इंडिया से एनआरआई के बच्चे जो अगर भर रहे हैं तो वो उनकी फ़ीस जो होगी पैंतालीस सौ रुपये होगी। और अगर वो एडिशनल सेलेक्ट करते हैं तो उनकी फ़ीस होगी एटीन हंड्रेड। वहीं हमारे जो है नॉर्मल बच्चों के लिए कितनी है, फोर हंड्रेड है। आपको सबसे पहले किस किस स्टेप्स को फॉलो करना होगा। फर्स्ट स्टेप में आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना होगा। Register for the online application for the note down system of generate application number. इसी के ज़रिए क्या होगा, आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा। Candidate should provide the required registration details filling the online application form and password, choose security questions आपको बताने होंगे, देन आप कभी भी इसको खोल सकते हैं। सेकंड स्टेप में क्या होगा, candidate can also log in the system, generate the application number and pre created password आप उसके द्वारा खोल सकते हैं। Upload scan image, photograph, signature, ये सारी चीज़ें आपको साथ में रखनी होगी। सिग्नेचर और आपका पीडब्ल्यू अगर सर्टिफिकेट है तो वो भी रख सकते हैं। रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए, scan photograph and signature JPG format में होना चाहिए। Scan the photograph should be between इतने ten to two hundred K B में चाहिए। साइज स्कैन हमारा होना चाहिए four K B to thirty K B के बीच में होना चाहिए। स्कैन कॉपी सर्टिफिकेट आपका टेंथ का fifty to three hundred K B में हमारा ये होना चाहिए। तो चलिए हम और चीज़ जानते हैं। हमारा स्टेप थ्री हमारा क्या है। इस तरीके से हम स्टेप थ्री में हमारा पे एग्जामिनेशन फ़ी हम नेट बैंकिंग के ज़रिए, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड किसी के ज़रिए हम कर सकते हैं। अब इस स्टेप को हम फॉलो करते हुए हम आगे बढ़ेंगे और उसके बाद हमारा पासवर्ड जनरेट करना है। एट टू थर्टीन वर्ड में होना चाहिए, कैरेक्टर स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। आप पासवर्ड को रीसेट भी कर सकते हो अगर भूल जाते हो तो। आपको इस सब के करने के बाद यहाँ पे क्लिक करना है। देन उसके बाद आपको क्लिक here to proceed पे जाना है और उसके बाद आपको आगे बढ़ना है। हमने यहाँ पे क्लिक किया, देखिए हमारा फॉर्म तो इस तरीके से हमारा ओपन होकर आ जाएगा। ठीक है, अब आपको सब पे क्लिक करना है। आधार है आपके पास तो आधार, अगर आपके पास आधार है, आधार पे आपने क्लिक किया, यहाँ पे आधार नंबर डालना है। सपोज जैसे कि मेरा आधार नंबर है four five one zero eight seven nine three nine, ये मैंने डाला और मैंने जनरेट ओ टी पी। अब ये एक ओ टी पी आएगा। ओ टी पी आने के बाद आपको यहाँ पे फिल करना है ओ टी पी और उसके बाद देन ये ओ टी पी भेज दिया गया है। ओ टी पी मेरे फ़ोन पे ही आ जाएगा। और यहाँ पे हम ओटीपी हम ऐसे फिल करेंगे, पाँच सौ बीस चार सौ बयालीस, ये हमने डाला और जनरेट कर दिया हमने ओटीपी, ठीक है। इस तरीके से हम आप ओटीपी फिल करके और उसके बाद आप आगे बढ़िएगा। हमने जैसे नाम इसमें डालना है, गार्जियन का नेम हम डालेंगे और गार्जियन के नाम डालने के बाद आपको डालना होगा मदर्स का नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, जेंडर मेल फीमेल आप क्या हैं वो आपको मेंशन करना है, नेशनलिटीज़ आपकी इंडियन, आइडेंटिटी टाइप आपका आधार कार्ड उनका नंबर डालना है और उसके बाद आपका एड्रेस आएगा। एड्रेस में आपको अपना पूरा प्रॉपर सही से डालना है जो आपका एड्रेस आप चाहते हैं, ठीक है। Confirm mobile number, alternative mobile number, दो नंबर मोबाइल डाल दीजिए। अगर आपका एड्रेस सेम है तो आप इस तरीके से क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद आपको पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड बनाने के लिए मैंने आपको बताया एट टू थर्टीन वर्ड होने चाहिए। फिर उसके बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको डालना होगा। सिक्योरिटी जैसे डेट ऑफ बर्थ सिटीज़ है, आप वहाँ पे ये डाल दीजिए, जैसे दिल्ली है वो डाल दीजिए और उसके बाद ये पिन डाल के आप इसको आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से रजिस्ट्रेशन करेंगे। आई होप कि आप सभी को समझ में आया हो। यदि आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप हमारे वीडियो के लिंक में कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करें और आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। Thank you so much. यदि वीडियोस पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you so much.